दंगा कराने का काम किया, सबसे ज्यादा भारतीय जनता पार्टी दंगा कराने का काम कर रही है। आप कहिए यूपी में काबा, जेल चले जाओगे। पूछिए प्रधानमंत्री से डिग्री, आप जेल चले जाएंगे। इसके प्रधानमंत्री congress ज्वाइन कर लें, इसके प्रधानमंत्री congress ज्वाइन कर लें, bjp congress के शरण में आ जाए तो बच जाएगी। रावण पूरा जल गया था, पूरी लंका जल गई थी, लेकिन एक घर विभीषण का बच गया था। भूमि में तलवार लहराना जरूरी है या अपनी आस्था को पहचानना?
वो वो
ये बिल्कुल आपका सवाल बड़ा लाजमी है। आए तानाशाह, आए जुल्म के सरदार, वाकई में इस देश को जलाने में सबसे बड़ा योगदान आपका है। संघ के ना रंग ऐ बजरंग ऐ दल, ये दलों में दल बनाए बैठे हैं, देश को बेघर कर रहे हैं। आज पूरा बिहार जल रहा है, आज पूरे देश के तमाम तमाम ऐसे कोनों से देश की जनता को जलाया जा रहा है। कहीं भुखमरी से जलाया जा रहा है, कहीं आग से जलाया जा रहा है, कहीं रामनवमी के नाम पे तांडव कराया जा रहा है। bjp सत्ता पाने के लिए देश में हिंदू मुसलमान करा रही है। भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से पूरे देश में आग लगाने का काम किया, मंदिर मस्जिद के नाम पे पूरे देश में तांडव करने का काम किया, आज वो बिहार के तमाम लोग, मैं तो देखा एक वीडियो में पूरी तरीके से भयावह हो गया कि वाकई में क्या बिहार को शांत कराने में कोई इसकी जो बिहार के लोगों को जिस तरीके से पलायन कर रहे हैं, जिस तरीके से जो लोग बेघर हो गए हैं, इसका जिम्मेदार कौन है?
अब बिहार की हिंसा रोकने के लिए अमित शाह गए हैं दो दिन के लिए बिहार।
अमित शाह जी ने तो अपना कार्यक्रम ही रद्द कर दिया। अरे भाई, देश के गृह मंत्री हैं, इतने बड़े राज्य में आप सरकार में नहीं है तो जनता तो आपको जानती है ना, आप गृह मंत्री हैं, आपके अधीनस्थ में सारी सुरक्षा एजेंसियां हैं। आपको समझना चाहिए कि वाकई में इस देश की जनता को आपने क्या न्याय देने का काम किया। नेता जिनको हिंदुओं को तलवार देने का काम करते हैं, मैं कहता हूं रामनवमी में तलवार लहराना जरूरी है या अपनी आस्था को पहचानना?
वो वो
शस्त्र के नाम पे शास्त्र पहन के, भगवत गीता में भी ऐसी बहुत सी लाइनें लिखी गई हैं, महाभारत भी हुआ इस देश में। महाभारत भी जिस तरीके से जब विनाश काले विपरीत बुद्धि हो जाती है तो लोग कहते हैं भगवा उठा लीजिए। कभी भगवान श्री राम ने शस्त्र नहीं उठाए थे, वो उन्होंने अपनी वाणी के जरिए उन्होंने पूरे साम्राज्य को जीतने का काम किया था। आपने देखा होगा रावण पूरा जल गया था, पूरी लंका जल गई थी, लेकिन एक घर विभीषण का बच गया था। विभीषण जानते हैं, विभीषण भगवान राम की शरण में आ गए थे, इसलिए एक घर बच गया था। इसीलिए कहता हूं bjp congress के शरण में आ जाए तो बच जाएगी, वरना अरे भैया bjp देश के प्रधानमंत्री congress ज्वाइन कर लें, नहीं तो अगला प्रधान।
अरे ये क्या बोल रहे हैं आप? अरे congress को खत्म कर दिया bjp ने।
अरे कहाँ खत्म हो गया congress, कितने राज्य? अरे भैया मैं कहता हूं modi जी भारतीय जनता पार्टी है, भारतीय ठग पार्टी, ये विलय कर ले congress में।
देखिए सत्ता में कहाँ आ रही है।
आज जरूरत है जो लोग भगवा के नाम पे देश को बेचना चाहते हैं। प्रभु राम की कल्पना कोई नहीं कर सकता, प्रभु राम श्री कोई नहीं बन सकता है, लेकिन modi जी लंबा लंबा टीका, लंबा लंबा भगवा पहन के देश को बेचे चले बचवा। ये कहावत है, बचवा कहा जाता है ना बिहार में।
आप कहिए यूपी में काबा, जेल चले जाओगे। पूछिए प्रधानमंत्री से डिग्री, आप जेल चले जाएंगे। हम मोदी जी से पूछिए आप भीख कब मांगे थे? मोदी जी तो कहते हैं मैं भीख मांग के खाया हूँ, पैंतीस साल भीख मांगी है। ये भीख नहीं मांगे हैं जनता के हाथों में, युवाओं के हाथों में भिखारी बना के कटोरा थमाना चाहते हैं। हमारा मुद्दा मंदिर मस्जिद नहीं होना चाहिए, हमारा मुद्दा देश का विकास होना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी मंदिर मस्जिद के नाम पे देश को बेचना चाहती है, लेकिन मोदी जी ने एक बार सौगंध कहा था, सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं बिकने दूंगा। उसी तरीके से देश के प्रधानमंत्री ने इस मां की कसम खा के इन्होंने देश को बेचने का काम किया।
देश बेच दिया।
अरे भैया काहे नहीं बेच दिया देश को? आप देखे होंगे लाल किले को डालमिया के हाथों में बेच दिया, तमाम सरकारी संपत्तियों को बेच दिया, देश में दंगा कराने का काम किया। सबसे ज्यादा भारतीय जनता पार्टी दंगा कराने का काम कर रही है। मोदी जी अब नहीं दिखाई दे रहा है।
अरे आपको जेल ले चले जाएंगे।
अरे देखिए, मैं जेल से नहीं डरता हूं भैया, जेल से डरता तो इतना मुखर होकर जनता की आवाज नहीं उठाता। जनता की आवाज अगर जनता की जज्बात को अगर उठाने का किसी में जरूरत है तो वो shravan pandey मुखर होके देश के प्रधानमंत्री को चुनौती देता है। आप हमारे नेता rahulgandhi से डिबेट कर लीजिए और rahulgandhi के सवालों का जवाब दे दीजिए। rahulgandhi ने कहा है मोदी अडानी चोर हैं, क्यों नहीं चोर हैं? अगर चोर को सवाल नहीं, आप बताइए, वही कहावत नहीं गई, अगर चोर को चोर कहेंगे तो दो साल की सजा हो जाएगी। प्रधानमंत्री मोदी जी ने ऐसी सरकार बनाई है। ये सरकार केवल देश की सत्ता को पाने के लिए, ये देश की जनता को गुमराह करने का काम किए हैं। अब देश की जनता जान चुकी है, प्रभु श्री राम का एक था रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। जो सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास, सबका विश्वास कहते थे, उन्होंने सबका सत्यानाश कर दिया। ब्राह्मण पूजा भी करवाता है, ब्राह्मण अंतिम संस्कार भी करवाता है। बनारस बहुत बड़ा वो है। मोदी जी के ऊपर मुकदमा नहीं लगा जो शमशान कब्रिस्तान की बात करते थे, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते थे।
तो वो प्रधानमंत्री है ना।
आज प्रधानमंत्री, अच्छा मतलब प्रधानमंत्री कुछ बोल दें उनके ऊपर मुकदमा नहीं लगेगा। प्रधानमंत्री में तो तानाशाह चल रही है, देश में तानाशाही चल रही है, हिटलर शाही चल रही है। एक जर्मन के तानाशाह थे अडोल्फ हिटलर, वो भी विश्व विजेता का स्वप्न देखते थे, एक अखंड भारत का स्वप्न देखते हैं। ये अखंड भारत का स्वप्न नहीं देखते हैं, भारत को खंड खंड कराना चाहते हैं। ये देश की जनता को केवल बरगलाना चाहते हैं। ये विकास के विकास पुरुष मत कहिएगा आज से, बहुत लोग कह रहे हैं भी मोदी जी विकास पुरुष हैं, विकास पुरुष।
अरे वो है ही विकास पुरुष,
विकास तो भैया नौ साल हो गए हैं, अभी तक विकास बड़ा नहीं हुआ। पौधा नौ साल में बड़ा हो जाता, अभी तक विकास से बड़ा नहीं हुआ।
वो तो दिखेगा ना जी।
मो-, आए, मोदी जी के पैदाइशी था विकास। मोदी जी कह रहे थे ना विकास पैदा होगा, विकास पैदा होगा, नौ साल में विकास से नहीं पैदा हुआ। आज जरूरत है हमें जानने की, हमें देश की सच्चाई को जानने की। जो लोग देश को नफरत में बांटना चाहते हैं, जो लोग तमाम ऐसे बंगाल हो, बिहार हो, तमाम ऐसे राज्यों में जिस तरीके से लगातार हिंसा बढ़ रही है और आग की झुलस में लोगों को जलाया जा रहा है, हमें जानने की जरूरत है। हमें सरकार से आवाज़ पूछना चाहिए। हमें हिंदुस्तान है और हिंदुस्तान के दिलों में सभी का धर्म और सभी का मजहब बसता है, इसलिए जरूरत है इस लड़ाई को लड़ने की और एक साथ होने की। एक चाणक्य था, उसने जब दृढ़ संकल्प ले लिया था तो चंद्रगुप्त के पूरे साम्राज्य को खत्म कर दिया था। एक ब्राह्मण shravan pandey है, भाजपा के साम्राज्य को खत्म करने का काम करेगा, क्योंकि ये पूरी तरीके से अपना साम्राज्य बना के और देश की जनता को कंगाल करना चाहते हैं। हम देश की जनता को कंगाल नहीं होने देंगे और इस देश का अगला प्रधानमंत्री rahulgandhi होंगे, इसे कोई रोक नहीं सकता है। राहुल।